सुप्रबाद, आज मैं आपके सामने आपके हिंदी की पार्टे पुस्तर करेम जिम का अत्याय छे लेकर उपस्तितूं यह एक कविता है जिसका नाम है नाव बनाओ नाव बनाओ और इसके कभी स्री हरी कृष्ण दास गुप्त जी है इस कविता में कभी में बच्चों के मन की बात कही है इस कविता के पात्र दो बच्चे है जिन में एक छोटा है और दूसरा बच्चा बड़ा है और यह कविता नाव बनाने की बात को लेकर लिखी गई है तो कविता की पंक्तियां है नाओ बनाओ नाओ बनाओ भईया मेरे जल्दी आओ यानि इसमें एक छोटा बच्चा है जो अपने बड़े भाई से ये विंती कर रहा है रिक्वेस्ट कर रहा है कि भईया जल्दी से आओ और आकर मेरी नाओ बनाओ वह देखो पानी आया है घिर घिर कर बादल चाया है साथ समुंदर भर लाया है बच्चा अपने भईया से कहता है कि वह देखो भईया पानी यानि कि बारिश आ गई है और आसमान में बादल चा गए हैं उमड गुमड रहे हैं और ये बादल साथ समुंदर दूर से अपने में पानी भर कर लाए हैं जैसा कि सभी जानते हैं कि बादलों में पानी कहा से आता है समुंदर से तो ये छोटा बच्चा भी कहता है कि भाया देखो आसमान में बादल जो हैं वो समंदर से पानी लेकर के आए हैं तुम रस का सागर भर लाओ भाया मेरे जल्दी आओ तो भाया तुम भी मेरे लिए रस का सागर यानी आनंद का सागर भर लाओ जैसे ही बादल पानी लेकर आई हैं न सागर से वैसे ही तुम भी नाव बना कर मेरे लिए आनन्द का सागर बना दो भाईया मेरे जल्दी आओ पानी सच मुझ खूब पड़ेगा लंबी चौड़ी गली भरेगा लाकर घर में नदी धरेगा बच्चा कहता है कि जैसे कि आस्मान में बादल घीरे हैं उनको देखकर ऐसा लगता है कि अभी सच में बहुत बारिस होने वाली है इतनी बारिस कि हमारी जो गली है लंबी और चौड़ी वो गली भी पानी से लबालब भर जाएगी और ऐसा लगेगा जैसे हमारे घर में ही नदी बन गई है तो ऐसे में तुम भी लहराओ भाया मेरे जल्दी आओ तो भाया ऐसी इस्थिती में जक्की खौप भारी सोने वाली है और नदी जैसा गली हमारा बं जाने वाली है तो ऐसे मौसम में भाया तुम भी जल्दी से आؤ और मेरे लिए नाउ बना दो गुल्लक भारी अपनी खोलो हलकी मेरी नहीं टटोलो पैसे नहीं नहीं ही रोलो तो बच्चा कहता है कि भया मुझे कोई साधारन सी नाव नहीं चाहिए मुझे एकदम खास नाव चाहिए और खास नाव बनाने के लिए पैसों की जरूरत होगी और पैसे की कमी हमारी गुल्लक पूरी करेगी तो अपनी भाईया तुम अपनी गुल्लक खोलो क्योंकि तुम्हारी गुल्लक भारी है यानि कि उसमें ज्यादा पैसे है हल्की मेरी नहीं टटोलो तुम मेरी गुल्लक को मत टटोलो यानि मत छुओ क्योंकि मेरी गुलक हलकी है पैसे नए नए ही रोलो तो इसलिए तुम मेरी हलकी वाली गुलक को छोड़के अपनी भारी वाली गुलक में से नए नए पैसे निकालो और उसके बाद फिर बाजार लपक तुम लाओ भाईया मेरे जल्दी आओ और उसके बाद तुम लपक कर यानि जटपट बाजार जाओ और जल्दी से आजाओ मेरे पाद ले आओ कागज चमकीला लाल हरा या नीला पीला रंग भिरंगा खूब रंगीला और बच्चा अपने भाईया से कहता है कि बाजार जाकर तुम चमकीले कागज ले आओ जो लाल हरे नीले पीले खूब सारे रंगों के हो खूब रंगीले हो रंग भिरंगे हो उसके बाद कैंची चुटकी हाथ चलाओ भाईया मेरे जल्दी आओ और कागज ले आकर तुम उन कागजों को कैंची चुटकी और जल्दी जल्दी हांथों को चला करके मेरे लिए एक सुन्दर सा नाउ बना दो चप चप कर कूड़े से अड़ती बूंदो लहरों लड़ती बढ़ती सबके आखों चड़ती गड़ती बच्चा कहता है कि नाउ जब मेरी तुम बना दोगे भाया तो वो जब आगे बढ़ेगी लहरों से लड़ती हुई नदी की लहरों से लड़ती हुई और कहीं कहीं जो कूड़े के डेर लगी होंगे उनसे वो रुप जाएगी थोड़ी देर के लिए लेकिन फिर उनते भी लड़ाई लड़ेगी और आगे बढ़ जाएगी सबकी आँखों में चड़ती गड़ती और मेरी नाउ सबकी आँखों में फिर गड़ने लगेगी सकी आइंको में चड़ने लगेगी सबको मेरी नाउ अपनी ऑर अकरसित करने लगेगी 9-13 मुझको हरसाओ भाया मेरी जल्दी आओ तो भाया फ्लीज मेरी नाउ को 13 दो बना कर ताकि मुझे खुशी हो जायا तो मुझे मेरी नाउ को बना कर खुशी प्रदान करो क्या कहते क्या मेरे क्या बसका क्यों तब फिर यह किसके बसका खोट सभी है बस आलसका फिर इतने बाते सुनने के बाद जो बच्चे का जो भाई रहता है वो कहता है कि नहीं यह काम मेरे बसका नहीं है क्यों तब ये फिर किसके बसका और वो अपने भाई से सवाल करता है कि अगर ये तुम्हारे बसका नहीं है तो फिर किसके बसका है खोट सभी है बस आलसका और फिर उस बच्चे को ये बात ही समझ में आ जाती है कि उसके भाई की इसमें कोई गलती नहीं है गलती असल में आलस से की है यानि उसका भाई आलसी है खोट कार्थ होता है कमी इसलिए वो कहता है कि भाईया तुम्हारी गलती नहीं है ये सब खोट तुम्हारे आलस का है आलस छोड़ो सब कर पाओ भाईया मेरे जल्दी आओ फिर वो अपने भाईया को कहता है कि भाईया अगर तुम ये आलस छोड़ दोगे तो तुम हर काम कर पाओगे सारे काम कर पाओगे तो भाया मेरे जल्दी आओ यानि भाया यह आलस को छोड़ कर तुम जल्दी आओ और जल्दी से मेरी नाव बना दो तो इस तरह इस कविता में दो बच्चों की मन की बात के द्वारा कभी ने बहुत बड़ा संदेश भी दिया है कि अगर हम सभी आलस को छोड़ दें तो कोई भी काम संसार में हमारे लिए मुस्किल नहीं होगा तो हमें आलस को त्याग कर हर काम को करने की कोशिस करनी चाहिए और इससे हमें सफलता जरूर मिलेगी तो ये चोटी सी कविता आसा है आपको बहुत पसंद आई होगी तो आप इस कविता को ध्यान से पढ़ें और याद करें इसके अगले भाग में हम इसके प्रशुतर के साथ फिर उपस्तित होंगे धन्यवाद